इसके बाद एक बड़ी इंटरेस्टिंग ट्वीट आई मोहम्मद हफीज़ की। अच्छा, मैं उस ट्वीट को दो हिस्सों में ब्रेक करूंगा। सबसे पहले उन्होंने बात ये की कि शादाब और नवाज़ एक लॉन्ग टर्म सोल्यूशन नहीं है, नंबर वन।
हाँ।
नंबर टू, उन्होंने ये बात की जिससे मैं अग्री करता हूँ, पहली बात से मैं डिसएग्री करूँगा, आ, आपका भी इनपुट मैं लूँगा इस पर। दूसरी बात उन्होंने ये की कि अगर आपको अपने करंट ऑप्शंस पे, मिडिल ऑर्डर के ऑप्शंस पे ट्रस्ट नहीं है तो वो टीम के साथ क्या कर रहे हैं।
इसको आप मजबूरी कह लें, क्योंकि इस वक्त अगर बहुत ज़्यादा आप चेंजेस करोगे ना तो वो एक मोराल जो होता है ना वो ख़त्म हो जाता है टीम का कि यार अच्छा शायद हम अच्छा नहीं खेल रहे। जो जाने वाला प्लेयर है वो तो गया ही गया, जो नया आने वाला होता है ना उस पर डबल प्रेशर होता है। पहला प्रेशर कि भाई मैं टीम में आया हूँ, मुझे परफॉर्म करना है। दूसरा जो मेरे से पहले निकाले गए हैं वो इसी बेसिस पे निकाले गए हैं कि मैंने परफॉर्म नहीं किया, तो वो फिर दो धारी तलवार आपके ऊपर लटक रही होती है और वो भी फिर डिलीवर नहीं कर पाएंगे। अच्छी प्लानिंग सिर्फ इसलिए मुझे लग रही है, चाहे जितनी टूटी फूटी अचानक से हो रही है, लेकिन अच्छी चीज़ सिर्फ ये लग रही है कि they sticking with that same bunch, but उसी को कुछ ऊपर नीचे करके देख रहे हैं। न्यूजीलैंड के खिलाफ जो ऊपर करके देखा शादाब और नवाज को, मुझे सिर्फ इसलिए अच्छा लगा कि यार आपने कोशिश तो की कुछ और करने की, आप सिर्फ आसिफ को और हैदर को ऊपर नीचे कर रहे हैं, खुशदिल को ऊपर नीचे करके देख रहे हैं। जो आपको नज़र आ रहा था कि शादाब ने पीएसएल में इतनी अच्छी परफॉर्मेंस दी, ट्राई तो करते। ये मुझे तो लगता है इंग्लैंड में ही, इंग्लैंड की सीरीज में ही ट्राई कर लेना चाहिए था, इवन एशिया कप में ट्राई कर लेना।
राइट, और जैसे हमने बात की एग्जैक्टली.
एक्सपेरिमेंटेशन का टाइम तो वही था ना। अब आपने आगे बोला एक्सपेरिमेंट नहीं करेंगे, लेकिन किया आपने एक्सपेरिमेंट, बाबर ने बोला था।
वही जैसे मैंने कहा देर आए दुरुस्त आए, क्योंकि इस्लामाबाद यूनाइटेड में भी हमने देखा है Shahdab Khan बहुत अच्छी स्ट्राइक रेट से 156 की स्ट्राइक रेट से और 40 प्लस की एवरेज से नंबर टू पे उन्होंने नंबर फोर पे उन्होंने बैटिंग की और it was about time that this had to happen.
हाँ,
अच्छा, अब इनके अगर हम uh, दूसरे पार्ट पे आ जाएं तो ये कि क्या हमें अब जो हमारे जो मिडिल ऑर्डर के ऑप्शंस हैं, do we wipe them out और हम एक्स्ट्रा बॉलर्स की जगह बना लें, क्योंकि नवाज़ और आप शादाब को जब ऊपर ले आते हैं तो आपकी बैटिंग तो सॉर्टेड लगती है। अब क्या हम इसको बॉलिंग ऑप्शन से अपनी टीम को फिल कर दें या ऑलराउंडर्स और लेकर आ जाए? मेरे ख्याल से मोहम्मद वसीम अपनी जगह आहिस्ता आहिस्ता पक्की करते हुए नजर आ रहे हैं। He is doing tremendously well with the ball and we seen he can bat,
लेकिन मुझे अभी भी Wasim से एक रिजर्वेशन है, he still immature on that level. अभी न्यूजीलैंड ठीक है हार गई, वो थोड़ी कंडीशंस भी ऐसी थी, वो न्यूजीलैंड को भी अपनी कंडीशंस थोड़ी सी नहीं समझ आई। बांग्लादेश के अगेंस्ट they showed के नहीं, अब हमें भी अपनी कंडीशंस समझ आ गई हैं। बाउंस कम हो रहा था, कभी उठ रहा था, अचानक वेरिएबल बाउंस पे तो हर टीम अपनी होम टीम भी फंस जाती है, तो उनकी कंफ्यूजन थी। अब वो सेट हो गए हैं, अब आपका पता चलेगा असली कि आपने जाके परफॉर्मेंस क्या दी। अगर अब आप न्यूजीलैंड को हराते हैं दोबारा, तब लगेगा कि हाँ जी एक स्ट्रॉन्ग यूनिट है। जो आपकी बात है कि इनको ऊपर तो ले आए, नीचे वालों का क्या करें, नीचे वाले थे ही इसलिए। आपके जो पांच प्लेयर्स हैं वो आपकी कोर बैटिंग स्ट्रेंथ होनी चाहिए। शादाब एंड नवाज इस वक्त वही प्रूव कर रहे हैं कि भाई हाँ टॉप फाइव में हमारी जगह बनती है। नीचे वाले जो आपने दो रखे हुए हैं, आसिफ अली, हैदर अली, खुशदिल, जो भी आप ऊपर नीचे करना चाहें, वो हैं ही दो दो तीन तीन बॉल के प्लेयर्स, उनको और वो अच्छा ऑप्शन मुझे जो लगता है अभी इस करंट सिचुएशन में इसलिए देता है, आसिफ आएगा, आसिफ आके दो गेंदों पे दो छक्के भी मार दे और आउट भी हो जाए, तो आपके पास हैदर अली या खुशदिल आके दो गेंदों पे दो छक्के मार देगा, और उनके पास एक ओवर से ज़्यादा बैटिंग है ही नहीं, उनको इससे ज़्यादा बैटिंग ही नहीं आती, ठीक है।
और उनका रोल ही वही है आसिफ अली का, राइट।
तो आपको स्टेबिलिटी जो मिडिल ऑर्डर में चाहिए थी वो शादाब दे सकता है। उसने आपने उस दिन भी देखा बाउंड्रीज नहीं भी लग रही थी तो वो एक दो एक दो कर रहा था, रोटेट कर रहा था स्ट्राइक, तो अपना स्ट्राइक रेट भी उसका दो सौ आप हाँ आप उसका स्ट्राइक रेट देखते हो वो बारह पे चौबीस इसी तरह चल रहा था, तेरह पे छब्बीस चल रहा था, उसने कहीं भी अपना स्ट्राइक रेट ड्रॉप नहीं होने दिया, मतलब दो रन से कम वो कोशिश नहीं कर रहा था क्योंकि बाउंड्रीज भी हाँ इंप्रोवाइज कर रहा, बाउंड्रीज बड़ी थी।
कितना नेचुरल वैसे लग रहे थे, T twenty proper T twenty batsman लग रहे थे या बिल्कुल इम्प्रोवाइज भी कर रहे थे।
शुरू में आपको लग नहीं रहा था क्योंकि आउटफील्ड बॉल तेज थी ना, रिजवान और बाबर को देख के लग रहा था यार ये सिंगल ले रहे हैं, पता नहीं डबल क्यों नहीं ले रहे। शादाब ने आगे बोला मैं बताता हूँ डबल भी हो सकता है, तो उन्होंने लंबी बाउंड्रीज को टारगेट किया, फील्डर्स को टारगेट किया।